जीके मस्ती एमएस में आप लोगों का फिर एक बार स्वागत है। जो लूसेंट ऑप्शनल वाली बुक है, उसका नवा टॉपिक पूर्व मध्यकाल 650 ईस्वी से 1206 ईस्वी में जो सेकंड पार्ट था दक्षिण भारत तो उसका ये तीसरा वीडियो है। दूसरे वीडियो में 60 तक क्वेश्चन हो गए थे और हमने डिटेल में चोल वंश के बारे में जाना था और कल्याणी के चालुक्य के बारे में जाना था। तो आज हम जो भी नवे टॉपिक के पूर्व मध्यकाल सेकेंड पार्ट दक्षिण भारत के चोल साम्राज्य व अन्य, इसके सारे क्वेश्चन होंगे। और जो किरण बुक, क्योंकि लूसेंट वाले में तो पहले ही खत्म हो एंड कर दिया था हमने सब, उसमें तो अब मध्यकालीन भारत इतिहास चालू हो गया है। तो इसमें भी आज ये पूरा लास्ट कर देंगे मध्यकालीन भारत का, जो मदुरै के पांड हैं, देवगिर के यादव हैं और दो और समुद्र के होयसल वंश हैं, कदम्ब के राजवंश और गंगवंश वारलंग के कालीन वंश। तो इकसठवां क्वेश्चन देखिएगा। इकसठवां क्वेश्चन है, चोल युग प्रसिद्ध था निम्न में किसके लिए? तो चोल युग ना तो धार्मिक विश्वास के लिए प्रसिद्ध है, ना तो राष्ट्रकूटों से युद्ध के लिए, ना तो लंका से व्यापार के लिए। चोल जो है, चोल युग प्रसिद्ध है ग्रामीण सभाओं के लिए, ग्रामीण सभाओं के लिए प्रसिद्ध है चोल युग। ये तो इकसठवां क्वेश्चन हुआ। अब देखते हैं पहला जो दक्षिण भारत का साम्राज्य पढ़ चुके हो, उसके आज जो पढ़ना है पहला मदुरै के पांड्य। देखिए, परवर्ती पांड्य वंश की स्थापना कंडगोन, कंडगोन ने की थी। किसने? कंडगोन ने की थी, जो 1590 से 620 ईस्वी तक जिसने शासन किया कंडगोन ने। मलयादि, मलयादि कुरुच में, मलयादि कुरिच में चट्टान काटकर जयंत वर्मन ने गुफा मंदिर बनवाई। मलयादि कुरिच में चट्टान काटकर जयंत वर्मन ने गुफा मंदिर बनवाई। श्रीमार श्रीवल्लभ, श्रीमार श्रीवल्लभ जो 815 से आठ सौ बासठ ईस्वी तक उन्होंने शासन किया, श्रीमार श्रीवल्लभ ने एक पराक्रमी तथा साम्राज्यवादी शासक था, एक पराक्रमी तथा साम्राज्यवादी शासक था। अंततः पांड्य साम्राज्य को पल्लव शासक नृपतुंग ने विजित कर लिया। पांड्य साम्राज्य को पल्लव शासक नृपतुंग ने विजित कर लिया। 1310 ईस्वी में अलाउद्दीन के सेनापति मलिक गाफूर ने पांड्य राज्य पर आक्रमण कर मदुरा को लूटा तथा ध्वस्त कर दिया। 1310 ईस्वी में अलाउद्दीन के सेनापति मलिक गफूर ने पांड्य राज्य पर आक्रमण कर मदुरा को लूटा तथा ध्वस्त कर दिया। तो ये मदुरों का पांड्य हो गया। अगला है देवगिरी, देवगिरी के यादव। देखिए, देवगिरी के यादव वंश का संस्थापक भिल्लम था। कौन था? भिल्लम। भिल्लम चालुक्य शासक सोमेश्वर चतुर्थ का सामंत था। भिल्लम जो था, जो चालुक्य शासक सोमेश्वर चतुर्थ था, उसका ये सामंत था। भिल्लम ने अपनी राजधानी देवगिरी में बनाई। उसने ग्यारह सौ सत्तासी ईस्वी से ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी तक शासन किया, चार वर्ष लगभग। भिल्लम के बाद उसका बेटा जयतुंगी राजा बना, जयतुंगी राजा बना। महान खगोल शास्त्री भास्कराचार्य का पुत्र लक्ष्मीधर जयतुंगी का दरबारी कवि था। मतलब जो खगोल शास्त्री भास्कराचार्य का पुत्र लक्ष्मीधर था, वो जयतुंगी जो भिल्लम का पुत्र था, उसका दरबारी कवि बना। यादव वंश का सबसे शक्तिशाली राजा सिंघन था। कौन था? सिंघन। उसने 1210 ईस्वी से बारह ईस्वी तक शासन किया। सारंग देव का संगीत, सारंग देव का संगीत रत्नाकर सिंघन के दरबार में लिखा गया। जो सारव, सारंग देव का संगीत है, सारंग देव एक विद्वान है, इनका संगीत जो है ये रत्नाकर सिंघन के दरबार में लिखा गया, जो यादव वंश का सबसे शक्तिशाली सम्राट था। वाराह मिहिर वाराह मिहिर के बृहजातक पर अनंत देव ने टिप्पणी लिखी। जो वाराह मिहिर के बृहजातक हैं, इस पर अनंत देव ने टिप्पणी लिखी। व्रत खांदा का लेखक हेमाद्रि, व्रत खांदा का लेखक हेमाद्रि महादेव के दरबार में रहता था। व्रत खांदा का लेखक हेमाद्रि जो है ये महादेव के दरबार में रहता था। देवगिरी को 1309 ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी द्वारा विजित कर लिया गया। जो 1309 में देवगिरी को अलाउद्दीन खिलजी ने देवगिरी पर शासन विजित कर लिया, जीत लिया और फिर इसी में मिला लिया। यादव वंश का अंतिम स्वतंत्र शासक रामचंद्र था। अंतिम स्वतंत्र शासक रामचंद्र था। सिद्धांत शिरोमणि तथा कर्ण कौतूहल की रचना भास्कराचार्य ने की। सिद्धांत शिरोमणि और कर्ण कौतूहल ने कौतूहल की रचना भास्कराचार्य ने की, जिनके पुत्र लक्ष्मीधर थे, जो जयतुंगी सम्राट के दरबारी कवि थे। अगला है द्वार समुद्र के होयसल वंश। देखिए, होयसलों का मूल क्षेत्र मैसूर में गंगा गंगवाड़ी के पहाड़ी क्षेत्र में था। होयसलों का मूल क्षेत्र मैसूर में गंगवाड़ी के पहाड़ी क्षेत्र में था। होयसल राज का वास्तविक संस्थापक विष्णुवर्धन था। होयसल राज का वास्तविक संस्थापक विष्णुवर्धन था। होयसल यादव वंश से संबंधित थे। अपने को चंद्रवंशी मानते थे होयसल लोग। होयसलेश्वर के मंदिर का निर्माण, होयसलेश्वर के मंदिर का निर्माण विष्णुवर्धन के शासनकाल में हुआ। होयसलेश्वर के मंदिर का निर्माण विष्णुवर्धन के शासनकाल में हुआ। वेल्लूर में चेन्ना केशव मंदिर का निर्माण विष्णुवर्धन ने करवाया था। वेल्लूर में चेन्ना केशव मंदिर का निर्माण विष्णुवर्धन ने करवाया था। होयसल वंश का अंतिम शासक वीर बल, बल्लाल तृतीय था। होयसल का होयसल वंश का अंतिम शासक वीर बल्लाल तृतीय था।
1310 से ग्यारह सौ ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति मलिक काफूर के होयसल वंश के शासक बल्लाल तृतीय को पराजित किया और बल्लाय बल्लाल तृतीय ने अलाउद्दीन को वार्षिक कर देना स्वीकार कर लिया। उसने तेरह सौ उनतालीस ईस्वी तक अलाउद्दीन के करद के रूप में शासन करता रहा। बल्लाल जो तृतीय था होयसल वंश का शासक, ये तेरह सौ उनतालीस ईस्वी तक अलाउद्दीन के करद मतलब कर देने वाले के रूप में शासन करता रहा। होयसलों की राजधानी द्वार समुद्र का आधुनिक नाम हलेविड, जो कर्नाटक में है, हलेविड ये नाम है। होयसल को जी राजधानी द्वार समुद्र थी तो आधुनिक में इसको हलेविड कर्नाटक में कहते हैं। ये तो हुआ द्वार समुद्र के होयसल वंश। अगला है कदम्ब राजवंश। देखिए, कदम्ब राजवंश की स्थापना मयूर शर्मन ने की थी। मयूर शर्मन ने की थी। मयूर शर्मन लगभग 345 ईस्वी से 360 ईस्वी तक शासन किया। 345 ईस्वी से 360 ईस्वी तक शासन किया मयूर शर्मन ने। कदम्ब शासकों की राजधानी बनवासी थी। कदम्ब शासक थे, इनकी राजधानी बनवासी थी। इनकी दूसरी राजधानी का नाम वालसिका था। क्या था? वालसिका। मयूर शर्मन का उत्तराधिकारी मृगेश वर्मन था। मयूर शर्मन का उत्तराधिकारी मृगेश वर्मन था। वालसिका में मृगेश वर्मन द्वारा एक मंदिर का निर्माण मयूर शर्मन की स्मृति में कराया गया। वलासिका में मृगेश वर्मन द्वारा एक मंदिर का निर्माण कराया गया मयूर शर्मन की स्मृति में। अच्छा, मयूर शर्मन को 18 अश्वमेघ यज्ञ का अनुष्ठान करने वाला कहा जा गया है। मयूर शर्मन को 18 अश्वमेघ यज्ञ का अनुष्ठान करने वाला कहा गया है। कदम्ब वंशी शासकों की वंशावली हमें एकमात्र तालकुंड स्तंभ लेख से ज्ञात होती है। कदम्ब वंशी शासकों की वंशावली हमें एकमात्र तालकुंड स्तंभ लेख से प्राप्त होती है। तालगुंड स्तंभ लेख। अगला वंश है गंग वंश। गंग वंश की स्थापना कोंकणी वर्मा ने की थी। कोंकणी वर्मा ने की थी। कोंकणी वर्मा का समय लगभग 400 ईस्वी पूर्व माना जाता है। कोंकणी वर्मा का समय लगभग 400 ईस्वी माना जाता है। गंग वंश का अंतिम गंग वंश का शासन आधुनिक मैसूर के दक्षिण गंगवाड़ क्षेत्र में था। गंग वंश का शासन आधुनिक मैसूर के दक्षिण गंगवाड़ क्षेत्र में था। माधव प्रथम ने दत्तक सूत्र पर टीका लिखी थी। माधव प्रथम ने दत्तक सूत्र पर टीका लिखी थी। गंग शासक श्री पुरुष ने अपनी राजधानी मान्यपुर में बनाई। गंग शासक श्री पुरुष ने अपनी राजधानी मान्यपुर में बनाई। श्री पुरुष 728 से 788 ईस्वी तक शासन किया। श्री पुरुष ने 728 से 788 ईस्वी तक शासन किया। ये गंग वंश था। अच्छा है वारंग, वारंगल के काकतीय वंश, वारंगल के काकतीय वंश। देखिए, काकतीय वंश का संस्थापक बेत प्रथम था। कौन था? बेत प्रथम। काकतीय वंश का संस्थापक बेत प्रथम था। काकतीय शासक पश्चिमी चालुक्यों के सामंत थे। काकतीय जो शासक थे वो पश्चिमी चालुक्यों के सामंत थे। प्रोल द्वितीय जो काकतीय शासक था, पोल, प्रोल द्वितीय, तो प्रोल द्वितीय ने अपने को चालुक्यों से स्वतंत्र घोषित किया। अपने को चालुक्यों से स्वतंत्र घोषित किया। अनुमाकोंडा के हजार स्तंभों वाले मंदिर का निर्माण रुद्रदेव ने करवाया। अनुका, अनुमाकोंडा के हजार स्तंभों वाले मंदिर का निर्माण रुद्रदेव ने करवाया। इनकी राजधानी अमकोंड थी। इनकी राजधानी अमकोंड थी। ओरुगालु, ओरुगालु माने आधुनिक वार, जो ओरुगाल है, ये जो आधुनिक वारंगल है, वारंगल जो स्थान है, इसे ही ओरुगालु कहते हैं। तो ओरुगाल नामक नया शहर रुद्रदेव ने बसाया, रुद्रदेव ने बसाया। काकतीय वंश का सबसे शक्तिशाली राजा गणपति देव था। काकतीय वंश का जो वा, वारंगल के काकतीय वंश थे, इसका सबसे प्रतापी शक्तिशाली राजा गणपति देव था, जिसने अपनी राजधानी वारंगल में स्थापित की थी। रुद्राम्बी, रुद्रांबा देवी, रुद्रांबा देवी गणपति देव की पुत्री थी। रुद्रांबा देवी गणपति देव की पुत्री थी तथा गणपति के बाद रुद्रांबा काकतीय राज्य की शासिका बनी। गणपति के बाद रुद्रांबा जो है काकतीय राज्य की शासिका बनी। 1323 ईस्वी में मोहम्मद तुगलक ने प्रताप रुद्रदेव के राज्य पर आक्रमण किया। 1323 ईस्वी में मोहम्मद तुगलक ने प्रताप रुद्रदेव के राज्य पर आक्रमण किया। प्रताप रुद्रदेव पराजित हुआ तथा बंदी बना लिया गया और काकतीय राज्य दिल्ली सल्तनत में सम्मिलित कर लिया गया। प्रताप रुद्रदेव पराजित हुआ तथा बंदी बना लिया गया और काकतीय राज्य दिल्ली सल्तनत में सम्मिलित कर लिया गया। नीति शास्त्र मुक्तावली, नीति शास्त्र मुक्तावली बादेना ने लिखी है। नीति शास्त्र मुक्तावली जो पुस्तक है वो बादेना ने लिखी है। नीरव चनोत्तर रामायण, नीरव चनोत्तर रामायण ये तिक्काना ने लिखी है। नीरव चनोत्तर रामायण ये तिक्काना ने लिखी है। काकतीय राज्य में कालामुख तथा पाशुपत धर्म प्रचलित था। काकतीय राज्य में कालामुख तथा पाशुपत धर्म प्रचलित था। अप्पाचार्य ने प्रतिष्ठासार लिखी। अप्पाचार्य जो हैं, इन्होंने एक किताब लिखी है प्रतिष्ठासार, बहुत ही प्रसिद्ध किताब है, पुस्तक है। अप्पाचार्य ने प्रतिष्ठासार लिखी।
तो ये तो हुआ वारंगल के काकतीय वंश। अब है प्रसिद्ध विद्वान उनके संरक्षक। कुछ विद्वान हैं दक्षिण भारत के और उनके संरक्षक देखते हैं। जैसे उदयराज विद्वान है, इनके संरक्षक गुजरात का महमूद वेगड़ा था। संरक्षक गुजरात का महमूद वेगड़ा। हेमचंद्र जो थे विद्वान, इनके जो संरक्षक थे कुमारपाल थे, अनिहलवाड़ के चालुक्य, अनिहल अनिहड़ अनिहलवाड़ के चालुक्य। नागार्जुन, नागार्जुन के संरक्षक कनिष्क थे, मतलब कनिष्क के दरबार के नागार्जुन थे। अमर सिंह, ये चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय में अमर सिंह हुए। रविकीर्ति का संरक्षक कौन है? रविकीर्ति विद्वान थे, इनके जो संरक्षक हैं पुलकेशियन द्वितीय चालुक्य बादामी। रविकीर्ति विद्वान जो हैं इनके संरक्षक पुलकेशियन द्वितीय चालुक्य बादामी संरक्षक थे। वाकपतिराज, वाकपतिराज जो विद्वान हैं इनके संरक्षक कन्नौज का यशोवर्मन था। वाकपतिराज जो हैं इनका जो संरक्षक कन्नौज का यशोवर्मन था। भवभूति का भी, भवभूति एक विद्वान है जिन्होंने कई रचनाएं लिखी, कन्नौज के यशोवर्मन ही इनके संरक्षक हैं। हरिसेन का समुद्रगुप्त, राजशेखर महेंद्रपाल और महिपाल जो गुर्जर प्रतिहार थे, महेंद्रपाल गुर्जर प्रतिहार महिपाल थे पर, पर, प्रतिहार, तो राजशेखर महेंद्रपाल और महिपाल के संरक्षक संरक्षण में रहते थे। सोमदेव पृथ्वीराज तृतीय के शासन में सोमदेव, चंद्रबरदाई पृथ्वीराज चौहान तृतीय, बाणभट्ट हर्ष के संरक्षण में रहते थे। दंडी नरसिंह वर्मन जो पल्लव वंश के थे नरसिंह वर्मन। भैरवी ये सिंह विष्णु के उसमें रहते थे जो पल्लव वंश के थे। गुणाढ्य, गुणाढ्य ये गुणाढ्य जो थे ये हाल जो सातवाहन वंश के हाल थे, गुणाढ्य इनके संरक्षण में रहते थे। महावीराचार्य, महावीराचार्य ये अमोघ वर्ष जो राष्ट्रकूट के थे संरक्षण में रहते थे महावीराचार्य अमोघ वर्ष। अच्छा, जिनसेन जो थे ये भी अमोघ वर्ष के ही जो राष्ट्रकूट के थे अमोघ वर्ष के ही संरक्षण में रहते थे। शकटायन, शकटायन विद्वान भी अमोघ वर्ष, अमोघ वर्ष के ही संरक्षण में रहते थे। जयदेव, जयदेव ये लक्ष्मण सेन जो बंगाल में लक्ष्मण सेन, इनके वो जयदेव हैं जिन्होंने गीत गोविंद लिखी है। तो जयदेव गीत गोविंद वाले ये संरक्षण में रहते थे लक्ष्मण सेन के बंगाल वाले। बिल्हड़ ये विक्रमादित्य षष्ठम कल्याणी के चालुक्य के शासक थे, कल्याणी के चालुक्य थे ये बिल्हड़, विक्रमादित्य षष्ठम, इनके दरबार में बिल्हड़ जी रहते थे। अच्छा, विक्रमादित्य षष्ठम के ही दरबार में रहते थे विज्ञानेश्वर, विज्ञानेश्वर है ना। लक्ष्मीधर ये गोविंद चंद्र के शासन में रहते थे जो कन्नौज का शासक था लक्ष्मीधर। और श्री हर्ष, देखो हर्ष जो है वो हर्ष के शासन में बाणभट्ट रहते थे, लेकिन श्री हर्ष, हर्ष जो विद्वान हैं ये जयचंद के संरक्षण में रहते थे, जो कन्नौज के राजा थे, चंद्रावर का युद्ध। कल्हड़ ये हर्ष कश्मीर वाले, हर्ष जो है कश्मीर वाले उनके शासन में रहते थे। फिरदौसी महमूद गजनी के संरक्षण में थे फिरदौसी विद्वान। अमीर खुसरो ये बलबन से अलाउद्दीन खिलजी तक, बलबन से अलाउद्दीन खिलजी तक ये उन्हीं के संरक्षण में रहे, बलबन राजा से और अलाउद्दीन के शासन तक ये अमीर खुसरो सल्तनत में ही रहे। तो ये तो विद्वान कुछ हुए। राजाओं की उपाधियां, जैसे हर्ष ने राजपुत्र शिलादित्य की उपाधि ली, महेंद्र वर्मन प्रथम ने विचित्र चित्त की उपाधि ली, विचित्र चित्त की उपाधि महेंद्र वर्मन प्रथम जो पल्लव वंश के थे। नरसिंह वर्मन द्वितीय जो पल्लव वंश के थे, इन्होंने राज सिंह की उपाधि ली। भोज जो प्रतिहार वंश के थे, इन्होंने आदिवारा या मिहिर भोज की उपाधि ली। देवराय द्वितीय, देवराज द्वितीय जो विजयनगर साम्राज्य के हैं, देवराज द्वितीय, इन्होंने गज बेटकर व इमादी की उपाधि ली, गज बेटकर या इमादी की। कृष्णदेव राय ये विजयनगर के ही हैं कृष्णदेव राय, इन्होंने आंध्र भोज और आंध्र पितामह या यवन राज स्थापनाचार्य की उपाधि ली। आंध्र भोज, आंध्र पितामह, यवन राज स्थापनाचार्य, अभिनव ओज भी इन्हें कहा जाता है कृष्णदेव राय को विजयनगर के। आदित्य प्रथम जो चोल वंश के थे, ये मदुरै कोंड की उपाधि इन्होंने ली। आदि आदित्य प्रथम चोल वंश के, आदित्य प्रथम चोल वंश के मदुरै कोंड। अच्छा, राजेंद्र द्वितीय जो चोल वंश के थे, राजेंद्र द्वितीय जो चोल वंश के थे, वो कुलोतुंग चोल की उपाधि इन्होंने ली, कुलोतुंग चोल की उपाधि ली। विक्रम चोल जो चोल ही वंश के थे, इन्होंने त्याग समुद्र अहलंका की उपाधि ली, त्याग समुद्र अहलंका। कुषाण जो राजा कुषाण हुए हैं, इन्होंने उपाधि जो है देवपुत्र की उपाधि ली थी कुषाण। तो इस तरीके से प्राचीन इतिहास से किरण और लूसेंट का सारा एक्सप्लेन जो है वो एंड हो चुका है। अब अगला जो वीडियो आएगा वो मध्यकालीन भारत से आएगा। लूसेंट ऑप्शनल से जो रह गया है और क्वेश्चन रह गए हैं उनको जल्द में देख लेते हैं। बासठवां क्वेश्चन है, किस राष्ट्रकूट शासन शासक ने रामेश्वरम में विजय स्तंभ पर विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना की? रामेश्वरम में राष्ट्रकूट शासक विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना। तो कृष्ण तृतीय ने, कृष्ण तृतीय ने विजय स्तंभ एवं देवालय की स्थापना की। तिरसठवां है वेनिस यात्री मार्को पोलो, वेनिस यात्री मार्को पोलो के पांड्य राज्य के भ्रमण के समय वहां का शासक कौन था? जो वेनिस यात्री मार्को पोलो था, 1288 से बारह सौ तिरानवे तक यहाँ इन्होंने भ्रमण किया। तो उस समय जब भ्रमण करने वो आया तो पांड्य राज का शासक जो था माणवर्मन कुलशेखर था, माणवर्मन कुलशेखर।
चौसठवां है, एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण किसने करवाया? तो कृष्ण प्रथम ने करवाया है एलोरा के कैलाश मंदिर का निर्माण। पैंसठवां है, मान्यखेत या मालखेद, मान्यखेत या मालखेद को राष्ट्रकूट राज की राजधानी बनाई किसने? अमोघ, अमोघ वर्ष ने। किसने? अमोघ वर्ष ने। मान्यखेत व मालखेद को राष्ट्रकूट राज की राजधानी बनाई अमोघ वर्ष ने। किसने कन्नड़ काव्य शास्त्र की प्राचीनतम कृति कविराज मार्ग की रचना की? कन्नड़ काव्य शास्त्र की प्राचीनतम कृति जो है कन्नड़ काव्य की कविराज मार्ग, इसकी रचना अमोघ वर्ष ने की। किसने? अमोघ वर्ष ने की। अमोघ वर्ष ने इसकी रचना की। अगला है सड़सठवां क्वेश्चन, राष्ट्रकूट काल में राष्ट्र यानी प्रांत का प्रधान कहलाता था। तो राष्ट्रकूट काल में राष्ट्र का प्रधान कहलाता था राष्ट्रपति। राष्ट्र यानी प्रांत का प्रधान राष्ट्रपति कहलाता था। किस रा, किस राजवंश का काल कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है? तो राष्ट्रकुल, राष्ट्रकूट का काल कन्नड़ साहित्य के उत्पत्ति का काल माना जाता है। राष्ट्रकुल कालीन कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न में शामिल नहीं था। तो पंप आते थे। कन्नड़ साहित्य के तीन, तीन रत्न जो है कहे जाते हैं पंप, रन, सायड़। पंप, रन, सायड़। जो चौथा नाम पोन आया है ये नहीं है। रन, सायड़, पंप तो थे लेकिन पोन जो है ये कन्नड़ साहित्य के त्रिरत्न नहीं है। अगला लिखा है ग्रंथकार और ग्रंथ। तो आदि पुराण जो है लिखा है पंप ने। किसने? पंप ने। आदि पुराण पंप ने लिखा है। शांति पुराण पोन ने लिखा है। किसने? पोन ने लिखा है। और अजित पुराण ने रन, अजित पुराण लिखने वाले रन हैं, रन विद्वान हैं, इन्होंने अजित पुराण लिखा है। शकटायन ने अमोघ व्रत लिखी है। शकटायन ने अमोघ व्रत लिखी है। तो पंप, रन, सायण ये त्रिरत्न कहे जाते हैं कन्नड़ साहित्य के। तो ये पंप ने आदि पुराण, पोन ने शांति पुराण, रन ने अजित पुराण और शकटायन ने अमोघ वर्ष। इकहत्तरवां क्वेश्चन है, राष्ट्रकूटकालीन स्थापत्य कला के नमूने मिलते हैं एलोरा और एलिफेंटा में। राष्ट्रकूटकालीन स्थापत्य कला के नमूने एलोरा और एलिफेंटा में मिलते हैं। रावण की खाई, दसवां अवतार, कैलाश गुफा मंदिर कहाँ मिलते हैं? एलोरा में। रावण की खाई, दसवां अवतार, कैलाश गुफा मंदिर ये एलोरा में मिलते हैं। तिहत्तरवां क्वेश्चन है, बम्बई से छः मील दूर धारापुरी या धारा नगरी में स्थित गुफाएं कौन हैं? तो बम्बई से छः मील दूर धारापुरी या धारा नगरी में एलिफेंटा की गुफाएं हैं।
निम्न कथनों पर विचार कीजिए। चार तीन कथ, दो कथन हैं। चोलों ने पांड्य तथा चेर शासकों को पराजित कर प्रायद्वीपीय भारत पर प्रारंभिक मध्यकालीन समय में अपना प्रभुत्व स्थापित किया। दूसरा, चोलों ने दक्षिण पूर्वी एशिया के शैलेंद्र साम्राज्य के विरुद्ध सैन्य चढ़ाई की तथा कुछ क्षेत्रों को जीता। तो इसमें ये दोनों कथन सही हैं। चोलों ने पांड्य तथा चेर शासकों को पराजित कर प्रायद्वीपीय भारत पर प्रारंभिक मध्यकालीन समय में अपना प्रभुत्व भी स्थापित किया और चोलों ने दक्षिण पूर्व एशिया के शैलेंद्र साम्राज्य के विरुद्ध सैन्य चढ़ाई की तथा कुछ क्षेत्रों को जीता। पचहत्तरवां क्वेश्चन है, होयसाल स्मारक पाए जाते हैं। तो होयसाल स्मारक जो है हलेविड और बेलूर में पाए जाते हैं। हलेविड और बेलूर में पाए जाते हैं। चोलों द्वारा किसके साथ घनिष्ठ राजनीतिक तथा वैवाहिक संबंध स्थापित किया गया? तो चोलों द्वारा वेंगी के चालुक्यों के साथ, वेंगी के चालुक्यों के साथ घनिष्ठ राजनीतिक तथा वैवाहिक संबंध स्थापित किया गया। सत्रहवां क्वेश्चन, चोल काल में निर्मित नटराज की कांस्य प्रतिमाओं में चतुर्भुज देव आकृति देखी जाती है प्रायः। चतुर्भुज देवा आकृति देखी जाती है प्रायः चतुर्भुज, है ना। अठहत्तरवां क्वेश्चन है, नवीं शताब्दी ईस्वी में किस में निम्नलिखित में से किसके द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली गई? नवीं शताब्दी में विजयालय, पहला शासक विजयालय के द्वारा चोल साम्राज्य की नींव डाली गई। उन्यासीवां क्वेश्चन है, सेवेंटी नाइन, सुगंध सुगंध व्रत सुगंध व्रत, सुगंध धा नहीं है दा है, सुगंध व्रत यानी करों को हटाने वाला, ये शासक किसको उपाधि दी गई है? ये किस शासक को ये उपाधि है सुगंध व्रत, जो चोल वंश का है शासक, तो ये राजेंद्र तृतीय को दी गई है, जिसका दूसरा नाम कुलोतुंग चोल प्रथम था। कुलोन कुलोतुंग चोल प्रथम भी इसका नाम था। अस्सी क्वेश्चन नंबर अस्सी है, ग्रंथ हैं और इनके रचनाकार बताना है। तो एक ग्रंथ है पेरियर पुराणम, तो पेरियर पुराणम के ग्रंथकार हैं शेख किलार। क्या है? शेख किलार। पेरियर पुराणम के ग्रंथकार हैं शेख किलार। अच्छा, वीर सोलियम, वीर सोलियम के ग्रंथकार हैं बुद्धमित्र। वीर सोलियम के ग्रंथकार हैं बुद्धमित्र। कलिंग तुप्रणी, कलिंग तुप्रणी के ग्रंथकार हैं जय गोदान। कलिंग तुप्रणी के ग्रंथकार हैं जय गोदन। इक्यासीवां क्वेश्चन है, चोल राज की राजधानी तंजौर को बनाने वाला कौन था? तो चोल राज की राजधानी तंजौर को बनाने वाला विजयालय था। विजयालय। चोल राज का संस्थापक विजयालय पहले किसका सामंत था? तो पल्लव राजाओं का, जो पल्लव वंश के राजा थे उनका सामंत था चोल राज का संस्थापक विजयालय। पूर्व मध्यकाल में विजयालय ने चोल राज की स्थापना कब की? 1846 में पूर्व मध्यकाल में विजयालय ने चोल राज की स्थापना की। चौरासीवां क्वेश्चन है, किस चोल शासक ने चिदम्बरम का प्रसिद्ध नटराज मंदिर का निर्माण कराया? मतलब चिदम्बरम में जो नटराज मंदिर है, किस चोल शासक ने इसका निर्माण कराया? तो परांतक प्रथम ने। किसने? परांतक प्रथम ने। पचासीवां क्वेश्चन है, अभिलेखों को ऐतिहासिक प्राकथन के साथ, अभिलेखों को ऐतिहासिक प्रकथन के साथ प्रारंभ करने की परंपरा का सूत्रपात किसने किया? तो राज राजा प्रथम ने, राज राजा प्रथम ने अभिलेखों को ऐतिहासिक प्राकथन के साथ प्रारंभ करने की परंपरा का सूत्रपात किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस चोल शासक ने श्रीलंकाई शासक महिंद पंचम के समय में, महिंद पंचम के समय में श्रीलंका पर आक्रमण कर उसकी राजधानी अनुराधापुर को नष्ट किया एवं उत्तरी श्रीलंका पर अधिकार भी किया? महिंद पंचम के समय में श्रीलंका पर आक्रमण कर उसकी राजधानी अनुराधापुर को नष्ट किया और उत्तरी श्रीलंका पर अधिकार भी किया। तो वो चोल शासक था राजराजा प्रथम, जिसने अभिलेखों को ऐतिहासिक प्राकथन के साथ प्रारंभ करने की प्रथा डाली थी, उसी ने ये सब किया। सत्ताईसवां क्वेश्चन, राजराजा प्रथम ने श्रीलंका श्रीलंका के विजित प्रदेशों को मुम्मडि चोल मंडलम के नाम से चोल साम्राज्य का एक प्रांत बनाया। मुम्मडि चोल मंडलम, मुम्मडि चोल मंडलम के नाम से चोल साम्राज्य का एक प्रांत बनाया तथा मुम्मडि चोल देव की उपाधि धारण की। मुम्मडि चोल देव की उपाधि धारण की किसने? राजराजा प्रथम ने, क्योंकि इसने ही तो हराया था श्रीलंकाई शासक महिंद पंचम को और उसकी राजधानी अनुराधापुर को नष्ट कर दिया था, तो इसीलिए उसका जो जीता हुआ क्षेत्र था वो हो गया मुम्मडि चोल मंडलम और राजधानी उपाधि धारण की मुम्मडि चोल देव की। तो इस नए प्रांत की राजधानी किसे बनाया? तो इस मुम्मडि चोल मंडलम की राजधानी बनाया गया पोल पोलन्नरुआ। किसको? पोलन्नरुआ। अट्ठासीवां क्वेश्चन है, चोलों की पहली सामुद्रिक विजय, चोलों की पहली सामुद्रिक विजय श्रीलंका विजय करने एवं नौसेना के गठन का श्रेय किसको है? तो राज्य राजा प्रथम को। पहली सामुद्रिक विजय श्रीलंका विजय, पहली सामुद्रिक विजय यानी श्रीलंका विजय और नौसेना का गठन का श्रेय राजराजा प्रथम को है। नवासीवां क्वेश्चन है, किस चोल शासक ने अपनी यशस्वी विजय को समापन मालदीव समूह की विजय से किया? मतलब किस चोल शासक ने अपनी यशस्वी विजयों का समापन मालदीव समूह, द्वीप समूह की विजय से किया? तो राज राजा प्रथम ने समापन कर दिया। मालदीव द्वीप समूह के बाद में फिर इसने कोई भी समुद्री प्रांत नहीं जीता।
दो मिनट चुप रहो।
किस चोल शासक ने एक हज़ार ईस्वी में भू राजस्व के निर्धारण के लिए भूमि का सर्वेक्षण कराया? किस चोल शासक ने एक हज़ार ईस्वी में भू राजस्व के निर्धारण के लिए भूमि का सर्वेक्षण कराया, करवाया? तो राज राजा प्रथम ने, राज राजा प्रथम ने। इक्यानवे क्वेश्चन है, किस चोल शासक ने श्रीलंका के शेष बचे दक्षिणी भाग पर अधिकार कर श्रीलंका विजय को पूर्ण किया? तो राजेंद्र प्रथम ने चोल शासक जो था, इसने श्रीलंका के शेष बचे दक्षिणी भाग पर अधिकार कर श्रीलंका विजय को पूर्ण किया। क्वेश्चन नंबर बानवे है, किसने चिदम्बरम चिदम्बरम के निकट गंगई कोंड चोलपुरम बसाया और उसे अपनी राजधानी बनाया? तो राजेंद्र प्रथम ने चिदम्बरम के निकट गंगई कोंड चोलपुरम बसाया और उसे अपनी राजधानी बनाया। तिरानवे क्वेश्चन है, किसने कलिंग ओड तथा बंगाल के पाल पर आक्रमण किया, जो कि तमिल प्रदेश से किया गया प्रथम उत्तरी सैनिक अभियान था, और साथ ही जिसने इस ऐतिहासिक भ्रम को तोड़ा कि उत्तर से ही दक्षिण को विजित किया जा सकता है, दक्षिण से उत्तर को नहीं।
समझाऊ नहीं पड़ती
तो राज राजेंद्र प्रथम ने कलिंग, ओड तथा बंगाल के पाल पर आक्रमण किया, जो कि तमिल प्रदेश से किया गया प्रथम उत्तरी सैनिक अभियान था, और साथ ही जिसने इस ऐतिहासिक भ्रम को तोड़ा कि उत्तर से ही दक्षिण को विजित किया जा सकता है, दक्षिण से उत्तर को नहीं। राजेंद्र प्रथम। किसने, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसने इंडोनेशिया के एक द्वीप सुमात्रा के विजय साम्राज्य के शासक संग्राम विजयोतुंग वर्मा को पराजित किया तथा निकोबार द्वीप समूह व मलेशिया प्रायद्वीप के मध्य कडारम सहित बारह द्वीपों पर अधिकार कर लिया? तो राजेंद्र प्रथम ने ही इंडोनेशिया के एक द्वीप सुमात्रा के विजय साम्राज्य के शासक संग्राम विजयोतुंग वर्मा को पराजित किया तथा निकोबार द्वीप समूह व मलेशिया प्रायद्वीप के मध्य कडारम, यानी जो आधुनिक केदा है, कडारम जो है, मध्य कडारम जो आधुनिक केदा है, सहित बारह द्वीपों पर अधिकार कर लिया था राजेंद्र प्रथम ने। पचानवे क्वेश्चन है, किसने एक हज़ार सतहत्तर ईस्वी में बारह बानवे व्यापारियों का एक विशिष्ट मंडल चीन भेजा? तो कुलोतुंग चोल प्रथम ने, कुलोतुंग चोल प्रथम ने एक हज़ार सतहत्तर ईस्वी में बानवे व्यापारियों का एक शिष्टमंडल चीन भेजा, है ना, कुलोतुंग चोल प्रथम ने।
छियानवे क्वेश्चन ये सूची है, जैसे और सूची एक, सूची बी तो पेरुंदरम तो पेरुंदरम मिलेगा उच्च श्रेणी के अधिकारी वर्ग को पेरुंदरम कहते थे। सिरुतरम सिरुतरम जो है निम्न श्रेणी के अधिकारी वर्ग को सिरुतरम कहते थे। ओले नायकम ओले नायकम जो है मुख्य सचिव होते थे, ओले नायकम मुख्य सचिव। विदय अधिकारी विदया अधिकारी जो है प्रेषण लिपिक वाले जो होते थे वो विदया अधिकारी होते थे, विदया अधिकारी प्रेषण लिपिक वाले। पेरुदरम उच्च श्रेणी के अधिकारी वर्ग, सिरुतरम निम्न श्रेणी के अधिकारी वर्ग, ओले नायकम मुख्य सचिव, विदय अधिकारी प्रेषण लिपिक। अगला है, फिर एक सूची आई है, चोलकालीन प्रशासनिक प्रशासकीय विभाजन व समतुल्य। तो मंडलम जो है ये प्रांत के समतुल्य होते थे। मंडलम किसके समान होते थे? प्रांत। और जो वलनाडु या कोट्टम होते थे ये कमिश्नरी होते थे। किसके समान होते थे? कमिश्नरी के समान। नाडु को जिला कहा जाता था। जिला जो होता है तो चोल वंश में ये नाडु कहा जाता था। ग्राम समूह को कुर्रम कहा जाता था। क्या? कुर्रम। तो ये तो हुआ सत्तानवे। क्वेश्चन नंबर अट्ठानवे, इसका भी सूची मिलान करना है। उरार जो है, उरार उरार जो है उर ग्राम यानी सामान्य ग्राम की सभा को उरार कहते थे। ब्राह्मणों को दान में दिया गया गांव सभा या महासभा या पेरुगुरी कहलाती थी। सभा या महासभा या पेरुंगुरी। कोई कोई तो इसे चतुर्वेदी मंगलम ग्राम भी कहते थे, चतुर्वेदी मंगलम ग्राम भी कहते थे। अच्छा, नगर के व्यापारियों की सभा नगरम कहलाती थी। नगर के व्यापारियों की सभा नगरम और शिल्पियों की सभा पुग, शिल्पियों की सभा पुग कहलाती थी। क्या? पुग कहलाती थी। अगला है, महासभा की कार्यकारिणी समिति को कहा जाता था। तो महासभा की जो कार्यकारिणी समिति थी उसको कहा जाता था वरियम। क्या कहा जाता था? वरियम। क्वेश्चन नंबर सौ जो है, कहाँ से प्राप्त अभिलेखों से महासभा की कार्यप्रणाली के विषय में विस्तृत जानकारी मिलती है? तो उत्तर मेरूर, उत्तर मेरूर से प्राप्त अभिलेख से महासभा की कार्यप्रणाली के विषय में विस्तृत जानकारी मिलती है। चोल काल में कडिमय का अर्थ क्या था? तो चोल काल में कडिमय का अर्थ था भूराजस्व या लगान, भूराजस्व या लगान। तो 102 क्वेश्चन, चोल काल में नौसेना का सर्वाधिक विकास किसके समय में हुआ? तो राजेंद्र प्रथम के समय में नौसेना का सर्वाधिक विकास हुआ। तो 102 ही क्वेश्चन रखिएगा, से छः क्वेश्चन शेष जो क्वेश्चन है वो नेक्स्ट पार्ट में कर लेंगे क्योंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा। 102 ही क्वेश्चन रखिएगा। Thanks for watching.